नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक और नए सफर में। आज हम Mumbai से Bangalore की यात्रा करेंगे VRL Travels की बिल्कुल नई Volvo 9600S bus में। अगर आप भी ट्रैवल बसों के शौकीन हैं तो आपको बहुत मजा आएगा। मेरा नाम है उत्कर्ष, चलिए शुरू करते हैं। विजयानंद VRL ट्रैवल इंडस्ट्री में एक बड़ा ब्रांड बन चुका है। This happens only because of their outstanding service to passengers. चलिए आपको मैं बस की तरफ लेके जाता हूं। सबसे पहले Volvo 9600S की शानदार बिल्ड पर डिस्कस करते हैं। इसकी एरोडायनामिक स्ट्रक्चर से लेकर VRL Travels की खूबसूरत लिवरी तक यह बस बिल्कुल अनोखी लगती है। बस का डिटेलिंग और बस के ऊपर का ग्राफिक्स आप देख सकते हो कितने बढ़िया लेवल का किया है। Here is the front view of the bus. You can see the Volvo branding along with the Vijayanand branding. बस की फ्रंट शेप आपको बाकी के वोल्वो बसेस से थोड़ी अलग नजर आएगी। ये ही बस का टेल सेक्शन जहां पे बस का इंजन माउंट किया होता है। यह पे 9600 का इम्बोसिंग है और आप ऊपर भी देख सकते हो टॉप ग्लास के ऊपर VRL की ब्रांडिंग और वेबसाइट के बारे ENFO है, जिसमें अगर आप इनकी वेबसाइट से बुकिंग करते हो तो आपको 15% डिस्काउंट भी मिलेगा। चलिए अब आपको बस का interior दिखाता हूं। ये sleeper bus है, सो इसका फ्लोर आपको पूरा फ्लैट दिखेगा। इसकी सीट्स 2 बाय 1 स्लीपर है, जिसमें टोटल 40 बर्थ है। आपको बता दूं ये जो सीट्स है ये काफी आरामदायी है। हर एक सीट पे आपको ब्लैंकेट दिया जाता है और साथ ही में डेडिकेटेड कर्टन्स भी अवेलेबल है। इसमें आपको adjustable AC vent, reading lamp और फास्ट चार्जिंग USB पोर्ट्स भी मिलेंगे, जिसके कारण आपकी यात्रा आरामदायी होगी। अब हम Mumbai से निकल चुके हैं। अभी हम हैं NH हाईवे 4 पे। इस जर्नी का टोटल डिस्टेंस 1100 किलोमीटर है। बस का रूट Mumbai लोनावाला पुणे सतारा कराडडे कोल्हापुर बेलगांव हुबली चित्रदुर्ग ऐसे होने वाला है। बस का पुणे में 15 मिनट्स का हॉल्ट होगा। पुणे में भी इस बस के लिए बहुत बुकिंग होती है। हमें यह सफर पूरा करने में लगेंगे लगभग 22 घंटे। इतना बदरदा सफर करने के लिए वॉल्वो एक सही चॉइस है। हाईवे पे आपको Mumbai से पुणे तक घाट देखने मिलेंगे, जो खंडाला और लोनावाला के बीच में है। ये स्ट्रेच काफी डिफिकल्ट है। हमारे ड्राइवर अन्ना काफी एक्सपीरियंस्ड है, इसलिए घाट में वो एकदम प्रो लेवल की ड्राइविंग कर रहे हैं। आपको बता दूं, वॉल्वो चलाने के लिए वॉल्वो की तरफ से ट्रेनिंग लेनी पद्धति है, तभी आप इसे चला सकते हो। चलिए अब बस की कुछ टेक्निकल डिटेल्स देखते हैं। बस में Volvo BS6 D8K 6350 common rail injection engine लगा है, जो एक कंप्लीट पावर हाउस है।
इस इंजन में सिक्स सिलेंडर इनलाइन है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा पुलिंग पावर जनरेट होती है। इसमें टू फ्यूल टैंक लगे हैं, एक टैंक 540 लीटर्स का है और दूसरा टैंक 50 लीटर्स का है, जिसमें एड ब्लू होता है। आपको बता दूं, एड ब्लू की वजह से इंजन से बहुत कम मात्रा में इमिशन निकलता है। अभी जितने भी B S six buses market में आ रही है, उन सभी में आपको ये टैंक देखने मिलेगा। बस की ट्रांसमिशन सिस्टम की बात करें तो बस में 12 फ्रंट और 4 रिवर्स गियर्स है। I shift automated manual gearbox with integrated hydrodynamic retarder इसमें लगा है। अब देखते हैं स्टीयरिंग एंड सस्पेंशन के बारे में। इसमें आपको हाइड्रोलिक पावर असिस्टेड स्टीयरिंग देखने मिलेगा, जो घाट रोड पे बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देता है। और बस में इलेक्ट्रॉनिक एयर सस्पेंशन लगे हैं, जो एक बहुत ही बदड्डा की फैक्टर है कंफर्टेबल राइड के लिए। बस का braking system electronic vehicle stability control EVSC है, जो anti lock braking system ABS के साथ आता है। बस का इंजन आउटपुट है 350 GP at 2200 revolutions per minute पे। बस जब फुल स्पीड पे चल रही हो तो अंदर कुछ महसूस नहीं होगा, क्योंकि बस का डिजाइन ही कुछ ऐसे किया है कि आपकी राइड कंफर्टेबल हो। हम अब Bangalore में पहुंच चुके हैं। मैं Mumbai से कल दोपहर 12 बजे निकला था। अभी बज रहे हैं साढ़े दस। मेरा जर्नी बहुत ही आरामदायी रहा। बस की सस्पेंशन और हाईटेक फीचर्स की वजह से जर्नी करते समय लग्जूरियस एक्सपीरियंस मिला। अभी हम रुके हैं वर्ल पार्सल ऑफिस के पास और यहां से मैं जाऊंगा VRL main office drop point पे, जो कि बस का लास्ट स्टॉप होगा। अभी ये ड्राइवर अन्ना फ्रेश होंगे और दोपहर वन बजे फिर से Mumbai के लिए जाएंगे। एक सलूट तो बनता है दोनों ड्राइवर अन्ना के लिए। अगर आपको ये सफर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आपको और कौन से रूट का वीडियो देखना है वो भी कमेंट करके बताना। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।